आपन साथ आधार भूत पोशड़त प्राप्त करना आवश्यक है पानी, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर उचित वशंत्रलित मात्रा में इने लेते रहने से ही शरीर अनुकूल स्थर परकारे करता रहता है पानी तो हम पी लेते हैं वसा धारनता भारती आहार में हम कार्बोहाइड्रेट्स वसा भी भरपूर ले लेते हैं परन्तु प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स वा फाइबर की कमी रह जाती है और हमारा पोशंट अधूरा रह जाता है उचित पोशंट के लिए हमें अपने तैनिक आहार में बहुत से फल, हरी सबजियां, खड़ेया नाज, दूद, दहीं, सूखे मेवे, मगल जादी वा अन्य प्रोटीन वा फाइबर युक्त चीजें सेवन करना चाहिए साथ ही फाइबर रहित रिफाइड कार्बोहाइडरेट्स का सेवन कम करना चाहिए प्रमुक स्वास्ते संगठनों जैसे World Health Organization, WHO, ICMR और NIN दुआरा हर व्यक्ति की प्रत्येक पोशक्तत्व की दैनिक आवश्यक्ता की मात्रा निर्धारित की गई है जिसे RDA यानि Daily Dietary Allowance कहते हैं यानि हमें स्वस्थ रहने के लिए रोज प्रत्येक पोशक्तत्व की RDA जितनी मात्रा लेना आवश्यक है भाग दोड़ बरी जिंदगी में असमय खाना और फास्ट फूड का बढ़ता प्रचलन हमारे आहार का संतुलन बिगाड़ देते हैं तले हुए मीठे, कैलोरी से भरपूर वा विटामिन मिनरल्स वा फाइबर रहित जंक फूड के सेवन से हमें आहार से परियाप्त वा संतुलित मात्रा में जरूरी प्रोटीन, सभी विटामिन्स, मिनरल्स वा फाइबरादी प्राप्त करने में मुश्किल होती है अधूरे पोशन के कई गंभी परिणाम होते हैं जैसे की असमय बुढ़ापा, रोक प्रतिरोधक शमता में कमी, एनीमिया, सुस्ती, ठकान वा कमजोरी, असमय बालों का जड़ना या सफेध होना वा जुर्रियां, प्रजनन शमता में कमी या नपुन सकता, मदुमे वा हृदे रोक जैसे गंभी लोगों की अधिक संभाव नूट्रिचार्ज, पोशन की कमी से बचाने में सहायक हर्थ सप्लिमेंट्स की एक अनूठी श्रंखला है, हमने नूट्रिचार्ज सप्लिमेंट्स में प्रक्रिति के वरदान वा विज्ञान की शक्ती से प्राप्त विभिन पोशक तत्मों को एक जगा समाहित किया है, अत प्लों, फूलों वा पौदों से प्राप्त सत्व हैं। उधारन के लिए निूट्रिचार्ज मेन वा वुमिन में मेरि गोल्ड फूलों से प्राप्त लिउटीन, खुबानी से प्राप्त लाइकोपीन और स्वास्ति के लिए लापकारी ग्रीन टीजिय से एमाइनो एसिड्स, एंटी ओक्सिडेंट विटामिन्स, मिनरल्स वा फाइबर का संतुलित मिश्वन प्रदान करते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि न्यूट्रिचार्ज प्रोडाइट और मैन वा वोमिन हमें भारती आहार में कम बाये जाने वाले पोशक तत्वों जैसे प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स वा फाइबर आदी की भरपाई करने में अत्यन्त सहायक हैं। न्यूट्रिचार्ज प्रोडाइट, न्यूट्रिचार्ज मैन और न्यूट्रिचार्ज वोमिन पोशन की आधार भूत जरूरत को पूरा करने में मदद करते हैं। इसलिए इन बेस रेंज प्रोड़क्ट्स का बड़ा महत्व है। प्रोटीन वा फाइबर की पूर्ती में न्यूट्रिचार्ज प्रोडाइट लाबदायक है। न्यूट्रिचार्ज मैन और न्यूट्रिचार्ज वुमिन आहार में विटामिन्स वा मिनरल्स की कमी को पूर्ती करने में मदद करते हैं। प्रोटीन वा फाइबर हमारे स्वास्थे के लिए बहुत महत्पूर्ण होते हैं प्रोटीन वा फाइबर से भरपूर न्यूट्रिचार्ज प्रोडाइट पूरे परिवार का एक महत्वपूर्ण हेल्थ सप्लिमेंट है आईए देखते हैं, न्यूटिचार प्रोडाइट हमारे आहार में इन जरूरी पोशक्तत्वों की कमी दूर करने में कैसे सहायक है भारती आहार में प्रोटीन समानेता कम ही होता है खास कर भारती शाकाहारी भोजन की धाली में वसावा कार्बोहाइडरेट्स अक्सर भर पूर होते हैं परन्तु कुछ गुणवत्ता वाला प्रोटीन कम ही होता है हम भोजन में फाइबर भी कम ही लेते हैं एक स्वस्थे वक्ति को 55-60 ग्राम प्रोटीन की प्रतिदिन जरूरत होती है प्रोटीन्स शरीर के बिल्डिंग ब्लॉक्स है और शरीर के हरंग जैसे बाल, मास विश्यां वद तचा आधी का प्रमुख हिस्सा है शरीर के विभिन अंगों के रख रखाव के लिए भी प्रोटीन्स आवश्यक हैं विभिन हार्मोन्स, खून में हीमोगलोबिन, पाचन के लिए एंजाइम साधी के निर्मान के लिए भी प्रोटीन्स जरूरी हैं प्रोटीन्स, अमाइनो एसिट्स की श्रंखला से बनते हैं पुर्शों में प्रोटीन की कमी के कई लक्षण हो सकते हैं जैसे की कमजोर मास विश्यां, शारीरिक वा मानसिक कारशमता में कमी, कमजोरी, चिर्चिडापन, असमय गंजापन और तूटते नाखून महिलाओं में भी प्रोटीन की कमी के कई लक्षण हो सकते हैं जैसे की शारीरिक कमजोरी, एठन, रोक प्रतिरोधक्षमता में कमी, जड़ते वा पतले बाल, अनिमित मासिक धर्म, घाव भरने में समय लगना, नीन ना आना इत्यादि वयसकों को लगभग एक ग्राम प्रती किलो ग्राम प्रती दिन प्रोटीन की आवश्रक्ता होती है औसतन भरतिय पुर्षों को 60 ग्राम वा महिलाओं को 55 ग्राम प्रोटीन की देने का वश्रक्ता होती है आहार से प्रोटीन प्राप्त करने की शम्ता आयू बढ़ने के साथ कम भी हो जाती है न्यूट्रिचार्ज प्रोडाइट में सोया प्रोटीन है जो एक उच गुणवत्ता वाला संपून प्रोटीन है सोया प्रोटीन आसानी से पाचन योग्य होता है यह मदुमें वा दिल की बिमारियों से बचाव में भी लापकारी हो सकता है सोया प्रोटीन सभी आवशक 9 अमाइनो एसिट्स प्रदान करता है इसका PD का स्कोर एक है जो सबसे उच गुणवत्ता वाले प्रोटीन का होता है आहार में उच गुणवत्ता वाले संपून प्रोटीन को सम्मिलित करने का एक सुविधा जनक तरीका है न्यूटी चार्ज प्रोडाइट न्यूटी चार्ज प्रोडाइट में बहुत ही लाबकारी 10% फाइबर वा काफी मात्रा में 64% उच गुणवत्ता वाला सोया प्रोटीन है प्रोटीन सभी अती आवशक 9 अमेनो एसिड्स प्रदान करता है तथा इसका पीडी का स्कोर एक है जो उच गणवत्ता वाले प्रोटीन का परिचे देता है न्यूटी चार्ज प्रोडाइट के दो स्कूप लेने से हमें 25 ग्राम सोया प्रोटीन प्राप्त होता है USFDA के अनुसार 25 ग्राम सोया प्रोटीन जितना 40 ग्राम न्यूटी चार्ज प्रोडाइट में है का सेवन रोज करने से दिल की बिमारियों से बचाव होता है न्यूटी चार्ज प्रोडाइट में गुलंज शी आहार योग ये फाइबर रेजिस्टेंट माल्टो डेक्स्ट्रीन है जिसके कई लाभ हो सकते हैं जैसे की कब्ज का घटना, पाचन क्रिया में सुधार, आंतों की अधिक क्रिया शीरिता, कॉलिस्ट्रॉल कम रखने में, मदु में वा दिल की बिमारियों से बचाव में क्योंकि प्रोटीन शरीर की बुनियां दी सनरचना का आधार हैं, अताहे आहार में संपोन प्रोटीन की आपूर्ती से हमें स्रस्थ बनने रहने में मदद मिलती है सोया प्रोटीन एक संपून शरीरिता है